गूगल ड्राइव और वन ड्राइव को ना मैं ओन करता हूँ, ना आप ओन करते होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग अपना गूगल ड्राइव या फिर अपना वन ड्राइव, ड्रॉप बॉक्स, कुछ भी आप कह लीजिए, डिप्लॉय करेंगे अपने वीपीएस में। सबसे बड़ी बात ये होगी कि इसको हम लोग ओन करेंगे तो जो डेटा होगा वो हमारे कंट्रोल में होगा, हमारे सर्वर पे होगा। हमें गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या ड्रॉप बॉक्स के सर्वर्स को अपना डेटा देने की जरूरत नहीं है। बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस का सबसे बड़ा कंसर्न यही रहता है कि उनका डेटा बाहर लीक नहीं होना चाहिए। अगर अभी भी आप किसी बड़ी कंपनी में काम कर रहे हैं तो डेटा सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा कंसर्न होता है। मैं आप लोगों को FileCloud नाम की एक यूटिलिटी से मिलवाऊंगा जिसको हम सिर्फ पांच मिनट में इंस्टॉल करेंगे लिनोड पे। जितनी पावरफुल फंक्शनैलिटीज ये आप लोगों को देखता है, आपको भी मजा आने वाला है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. Alright guys, so मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और जो पहला काम मैं करने वाला हूँ वो मैं करूँगा, जाऊँगा cloud dot linode dot com में और मैं अपनी Akamai मैनेजर में लॉगिन कर लूँगा। और आप लोगों ने अगर अभी तक अकाउंट नहीं बनाया तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जा सकते हैं linode dot com slash C W H, जिसमें आप लोगों को हंड्रेड डॉलर मिलेंगे फॉर सिक्सटी डेज़, जो कि आप इस सब को जो भी मैं कर रहा हूँ फ्री में यूज़ करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो फॉर सिक्सटी डेज़। सो जो कुछ भी मैं यहाँ पर कर रहा हूँ वो आप सिक्सटी डेज़ तक फ्री में कर पाएंगे। जल्दी से क्रिएट पर क्लिक करूँगा, लिनोड पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मार्केट प्लेस में जाकर FileCloud सर्च कर लूँगा। तो FileCloud सर्च करने से यहाँ पर मुझे FileCloud मिलेगा। अब सबसे पहले आइडिया बता देता हूँ इसका क्या है, हम क्या कर रहे हैं। आपने गूगल ड्राइव, वन ड्राइव सब यूज़ करी है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं गूगल को अपना डेटा ना दूँ, मैं वन ड्राइव को डेटा ना दूँ। और अगर मैं ये चाहता हूँ कि मैं किसी भी थर्ड पार्टी में अपने डेटा को ना भेजूँ, अपने वीपीएस में रखूँ, तो मैं इस तरह की सर्विस का इस्तेमाल कर सकता हूँ। अब आप लोग यहाँ पर देखो, FileCloud के सेटअप के लिए यहाँ पर सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए लिनोड एपीआई टोकन। अगर आप लोग चाहते हैं अपने डीएनएस रिकॉर्ड्स को यूज़ करना, अपने डोमेन को यूज़ करना, तो ये वाला जो स्टेप है पूरा वो ऑप्शनल होने वाला है, लेकिन मैं आपको करके दिखाऊंगा क्योंकि अगर आप चाहते हैं करना तो आपको आना चाहिए। तो मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ कि आऊँगा एपीआई टोकन्स में, इसको नई टैब में खोलूँगा और एपीआई टोकन्स में आकर मैं यहाँ पर create a personal access token रखूँगा। इसका नाम मैं FileCloud रख देता हूँ। आप कितना भी मन चाहे टोकन्स वगैरह बना सकते हो। क्रिएट टोकन पर क्लिक करके इस टोकन को कॉपी कर सकते हो एंड इस टोकन को कॉपी करने के बाद आपने सिंपली करना क्या है, यहाँ पर इस टोकन को पेस्ट कर देना है। मैं यहाँ पर ड्राइव रखना पसंद करूँगा और डोमेन में मैं हंटिंग कोडर डॉट कॉम, जो कि मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखा है अपने इस लिनोड अकाउंट में, हंटिंग कोडर डॉट कॉम में यूज़ करूँगा। अब अगर आप लोगों ने कोई डोमेन ऐड नहीं किया हुआ है अपने लिनोड अकाउंट में तो ये काम नहीं करेगा। मैंने आउट ऑफ द ब्लू कोई डोमेन यहाँ पर नहीं डाल दिया, ये बात आप लोग ध्यान में रखना। इसके बाद क्या मैं फ्री एसएसएल यूज़ करना चाहता हूँ? Yes. Email address for Let's Encrypt, अपना ईमेल एड्रेस में डाल दूंगा। इसके बाद मैं एक रूट यूज़र बनाऊँगा और एक मैं पासवर्ड चुन लूँगा यहाँ पर एंड मैं यहाँ पर रीजन में मुंबई दूंगा, आपके नज़दीकी जो भी रीजन हो आप वो चुन लें। और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये नैनोड वन जी बी में भी काम करता है। हालांकि अगर आप लोग थोड़ी ज़्यादा फाइल्स वगैरह स्टोर करना चाहते हैं, थोड़ा बड़ा लिनोड बना लेना। मैं यहाँ पर नैनोड वन जी बी में आपको करके दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि यार छोटी से छोटी मशीन में हो जाएगा क्या, तो छोटी से छोटी मशीन में ही मैं करके दिखाऊंगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पर जो पासवर्ड है उसको डाल दूंगा और इसके बाद मैं क्रिएट लिनोड पर क्लिक करूँगा और ये लिनोड बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर वेट करूँगा इसके प्रोविजन होने का। हाँ, ये थोड़ा बहुत टाइम लेता है, depending upon the size of your Linode, depending upon the region you are in, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। तो हम लोग इस लिनोड के अंदर झांक कर देख सकते हैं, हम लोग लॉन्च लिश कंसोल पर क्लिक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या प्रोग्रेस चल रही है। तो बेसिकली कोई जादू वगैरह यहाँ पर नहीं हो रहा है। जो लिनोड है इनकी मार्केट प्लेस पे जो भी ऐप्स हैं वो इंस्टॉल होती हैं using a community stack script, और वो स्टैक स्क्रिप्ट रन होती है इस लिनक्स सर्वर में। ये काम आप मैनुअली भी कर सकते थे, लेकिन लिनोड की मार्केट प्लेस आप लोगों के लिए चीज़ें आसान बना देती है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर इसको इस्तेमाल करता हूँ। जल्दी से मुझे FileCloud स्पिन कर रहा है तो मैं यहाँ पर मार्केट प्लेस से इंस्टॉल कर सकता हूँ। और यहाँ पर देखो disk create from stack script completed, और ये बूट हो रहा है अभी मशीन, और ये बूट होने के बाद ये सारी स्क्रिप्ट्स जो हैं वो रन होंगी। एंड फाइनली जो एंड रिजल्ट मुझे मिलेगा वो ये मिलेगा कि ये मेरे लिनोड एपीआई टोकन का इस्तेमाल करके मेरे डोमेन पर मुझे drive dot hunting coder dot com पर FileCloud इंस्टॉल करके दे देगा। तो देखो टाइम तो लगेगा, तो मैं इसके टाइम को जो है इसको देता हूँ टाइम पूरा, और जब ये पूरा हो जाएगा ना उसके बाद मैं वापस आता हूँ। सो यार थोड़े बहुत इंतज़ार के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमारा सब कुछ कंप्लीट हो गया and hopefully this is going to work really well. अब मैं यहाँ पर एक नई टैब में drive dot Google dot com नहीं हंटिंग कोडर डॉट कॉम खोलूँगा, जो कि हमारा सब डोमेन है। एंड यस, FileCloud आ गया। अब जो मैं इंस्ट्रक्शंस आप लोगों को बता रहा हूँ ना वो बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग यहाँ से प्रोसीड करने की कोशिश करोगे बिना सुने तो प्रॉब्लम होगी आपको। उस प्रॉब्लम से आपको बचाने के लिए मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको एडमिन पैनल एक्सेस करना है और इसके लिए आपको स्लैश एडमिन पर जाना है। कहाँ जाना है? स्लैश एडमिन पर, ठीक है। और स्लैश एडमिन पर जाकर आपको एडमिन डालना है अकाउंट में, और पासवर्ड में आपको डालना है P A S S W O R D password. और आप यहाँ पर देखो ये डिफ़ॉल्ट हमारा पासवर्ड था, और यहाँ पर आपने देखा कि हमने लॉगिन में डाला एडमिन और पासवर्ड में डाला सिंपल पासवर्ड। हम हो चुके हैं यहाँ पर लॉगिन। अब आपको एक मज़े की बात बताता हूँ कि आप लोगों को यहाँ पर करना क्या पड़ेगा, एक नई लाइसेंस फाइल जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी। और उसके लिए मैंने क्या किया हुआ है कि आप लोगों के लिए जो लिंक है वो रेडी किया हुआ है। तो आपको portal dot get FileCloud dot com पर जाना है और जैसे ही आप इस लिंक पर जाएंगे you should be able to get a license file. और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस तरह से वो काम किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देखो ये ईमेल एड्रेस मेरा मांग रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर मैं अपना ईमेल डाल दूंगा और मैं नेक्स्ट करूँगा और इसके बाद यहाँ पर एक वेरिफिकेशन कोड भेजा गया है मेरे ईमेल पर। मैं ये वेरिफिकेशन कोड जो है वो देखकर जल्दी से जो है यहाँ पर डालूँगा। तो मैंने अपने दूसरे मॉनिटर में वेरिफिकेशन कोड को किया कॉपी और ये किया मैंने पेस्ट, साइन इन करता हूँ and yes I am signed in. लेकिन अगर आप लोग पहली बार लॉग इन करोगे ना तो ये आपसे बहुत सारे सवाल पूछेगा और आपको पूरा प्रोसेस जो है वो आपसे मांगेगा कि यार आप की, की कौन सी कंपनी है, कंपनी नेम, ये वो बहुत सारी चीज़ें आपसे पूछता है। सिंपली अकाउंट आप लोगों को बना लेना है। और यहाँ पर मैं जल्दी से एक ग्राफिक लगा देता हूँ जिसमें कि मैं जल्दी जल्दी आप लोग को दिखाता हूँ किस तरह से ये प्रोसेस की जाती है। Just to keep the video interesting. आप लोग ये चीज़ कर लेंगे, मुझे पता है, बोरिंग नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने क्लिक किया और उसके बाद डाउनलोड योर लाइसेंस, यहाँ पर आपने देखा डाउनलोड योर लाइसेंस पर क्लिक करूँगा और एक फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी और ये फाइल मैं सेव कर लूँगा लाइसेंस डॉट एक्स एम एल। इस लाइसेंस डॉट एक्स एम एल को ही हमें यहाँ पर अपलोड करना है। तो इसको मैं लाइसेंस डॉट एक्स एम एल को एक काम करता हूँ, चूज़ फाइल करके अपलोड कर लेता हूँ। यार बात तो वही है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा लाइसेंस डॉट एक्स एम एल और यहाँ पर मैं अप्लाई कर दूँगा and I should be good to go. और ये सारे जो एरर्स हैं इनको आप डिसमिस कर सकते हैं। ये एरर्स एंड वार्निंग्स आ रही हैं कुछ कुछ। अब आपने क्या करना है, अगले स्टेप पे यूजर्स में क्लिक करना है यहाँ पर, और जैसे ही आप यूजर्स पे क्लिक करेंगे you should be able to add a user. तो ऐड यूजर पर हम लोग क्लिक करते हैं। मैं यहाँ पर ऑथेंटिकेशन में डिफॉल्ट ऑथेंटिकेशन करता हूँ, यहाँ पर मैं फुल करता हूँ एक्सेस लेवल, यानी कि जो यूज़र हम बनाने वाले हैं उसको सारा एक्सेस होगा। यहाँ पर हैरी रखते हैं, डिस्प्ले नेम हैरी रखते हैं, पासवर्ड एक बहुत ही सिंपल सा पासवर्ड मैंने चुन लिया, Harry at CodeWithHarry dot com, ठीक है, क्रिएट कर देंगे। ईमेल नोटिफिकेशन मैं सेंड नहीं कर रहा हूँ। अब आप यहाँ पर जा सकते हैं drive dot hunting coder dot com पर। सो, अब मैं आ जाऊंगा यहाँ पर अकाउंट में अपना यूज़र नेम लिखूंगा और इसके बाद यहाँ पर जो पासवर्ड है उसमें मैं लिखूंगा वही पासवर्ड जो कि मैंने चूज़ किया था, and we should be able to log in and yes we are logged in. तो हम अपने अकाउंट में लॉग इन हो चुके हैं। मैं चाहूँ तो अपने पासवर्ड को सेव भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं अभी अपने पासवर्ड को सेव नहीं करूँगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो हैरी एक यूज़र बन चुका है, गुड मॉर्निंग किया जा रहा है इस यूज़र को। यहाँ पर वो अपनी फाइल्स देख सकता है, यहाँ पर वो अपनी फाइल्स अपलोड कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल let us से मैं ये वीडियो अपलोड करना चाहता हूँ ten four dot M P four, और यहाँ पर मैं अपलोड करना चाहता हूँ let us से माई फाइल्स में, मैं यहीं पर अपलोड करना चाहता हूँ माई फाइल्स में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोडेड सक्सेसफुली। और यहाँ पर क्या मैं इसको प्रीव्यू कर सकता हूँ? हाँ, तो ये एक इंटरनेट से वीडियो मैंने डाउनलोड किया था, ये मैं नहीं हूँ, इनके साथ पूछो मुझसे। और यहाँ पर आप जितनी भी अनचाहे फाइल्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो। अमेजिंग यार, मैंने आई थिंक एक्सीडेंटली क्लोज कर दिया। तो मैं काम करता हूँ drive dot hunting coder dot com पर दोबारा जाता हूँ and I am logged in, wow as user Harry. और यहाँ पर मेरी फाइल्स दिख रही है, मैं चाहूँ तो इसको डाउनलोड कर सकता हूँ। और इसको मैंने यहाँ पर देखो डाउनलोड भी कर लिया है, डाउनलोड हो गया। थोड़ा एक बड़ी फाइल डाउनलोड अपलोड करके और डाउनलोड करके मैं देखना चाहता हूँ, तो मैं जल्दी से यहाँ पर माई फाइल्स पर क्लिक करूँगा इनफैक्ट अपलोड फाइल्स पर क्लिक करूँगा और एक बड़ी फ़ाइल को मैं यहाँ पर अपलोड करना चाहता हूँ। तो ये demo dot M P four, उतनी बड़ी फ़ाइल भी नहीं है, ये एक one eighty eight M B की फ़ाइल है। लेट्स सी कि हमें क्या अपलोड स्पीड देखने को मिलती है। और मैं आप लोग को ये भी बताऊंगा कि किस तरह से एस थ्री स्टोरेज में आ, से इस, इसको कनेक्ट किया जा सकता है। तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो हमें बहुत आराम से 25-30 एम बी पी एस की स्पीड मिल रही है, आप यहाँ पर देख सकते हो। लेकिन अगर आप लोग कोई सर्विस यूज़ करोगे ना, चाहे वो गूगल ड्राइव हो, ड्रॉप बॉक्स हो, वन ड्राइव हो, कोई सी भी ड्राइव हो, वहाँ पर आपकी जो स्पीड है वो कैप कर दी जाती है, ये आपको भी पता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये अपलोड हो चुका है। इसको डाउनलोड मैं करूँगा तो ये और भी तेज़ मेरे हिसाब से डाउनलोड होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि ये कैश्ड हो जाएगा सी डी एन के द्वारा। और यहाँ पर जब आपका अपना सर्वर है तो आपका सर्वर आपको सर्व कर रहा है सिर्फ। मैं इसको डाउनलोड करके देखता हूँ और देखता हूँ कि जो मैं बोल रहा हूँ वो एक्चुअल में भी हो रहा है पॉसिबल कि नहीं। तीन एम बी पी एस, तीन एम बी पी एस नहीं था, थोड़ा कम था, but still impressive speed. And maybe मैं इसको ऑब्जेक्ट स्टोरेज से कनेक्ट करूँगा, एस थ्री कंपैटिबल है ऑब्जेक्ट स्टोरेज से, तो और तेज़ स्पीड आएगी। काफ़ी बढ़िया ये चीज़ है। आई होप कि आप लोग को मज़ा आया। आप इस तरह के और भी बहुत सारे यूज़र्स बना सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर यूज़र्स ने क्या क्या किया ये भी देखा जा सकता है। और आप यूज़र्स को कितनी स्टोरेज देना चाहते हैं, जैसे कि मुझे यहाँ पर दो जी बी मिली हुई है, दो जी बी से ज़्यादा मैं यूज़ नहीं कर सकता, और मैं चाहूँ तो इस चीज़ को चेंज कर सकता हूँ अपने इस एडमिन पैनल से। तो ये एडमिन पैनल है और ये हैरी का पैनल है। तो हैरी के पैनल से हैरी अपने फाइल्स को अपलोड करेगा या फिर कोई भी यूज़र है वो अपनी फ़ाइल को अपलोड करेगा, और एडमिन जो है, जो मालिक है इस सर्वर का मालिक, ये डिसाइड करेगा कि कितने G B, M B, K B या फिर बी फाइल्स आप अपलोड कर सकते हो। ठीक है, आई होप कि दिस वीडियो वाज हेल्पफुल। अगर आप लोग को एक ट्यूटोरियल चाहिए how to connect FileCloud with S three storage, मुझे नीचे कमेंट करके बता देना, मैं वो भी आपको बताऊंगा कि एस थ्री स्टोरेज जो लिनोड ऑब्जेक्ट स्टोरेज है उसको कनेक्ट करके किस तरह से करना है इसी काम को, आ, वो भी मैं आप लोग को बता दूंगा। इसका यूज़ क्या है? इसका यूज़ यार ये है कि बहुत ही जल्दी ईजिली आप इस तरह की चीज़ को स्पिन कर सकते हो। In my opinion this is game changing, काफ़ी बढ़िया है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.